Hello everyone, very warm welcome to my channel which is Simple Living With Shikha. आशा करती हूँ कि आप सब लोग बहुत बहुत अच्छे होंगे और अपने अपने घरों में एकदम स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। तो मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप कितने ही आसान से आसानी से अपने घर पर ही अपना फेशियल कर सकते हैं, जिसमें आपके बहुत सारे पैसे तो बचेंगे ही, प्लस आप इफ़ेक्ट जो है पार्लर से ज़्यादा अच्छा अपने घर पर ला सकते हैं। तो कोई भी facial kit आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन जो यहाँ पे मैं facial kit यूज़ कर रही हूँ वो मैं लोटस की कर रही हूँ, जो कि वाइट ग्लो वाली है, इंस्टेंट ग्लो वाली Fairness facial kit, जो कि आपको मार्केट में बहुत ही ईजिली मिल जाएगी और ये मेरे ख्याल से ढाई सौ रुपये की आती है। आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगी अगर आपको मार्केट में आसपास ना मिले तो। तो इसको यूज़ करने का तरीका बहुत ही आसान है, सारे स्टेप इसमें लिखे होते हैं। इसके जो पीछे पैकेजिंग होती है, इसमें के साइड में सारी चीज़ें लिखी होती हैं। इसमें सिर्फ चार स्टेप है जो कि हमको फॉलो करने हैं और कितनी देर तक करने हैं, कैसे करने हैं, सब कुछ इसमें लिखा हुआ था। इसके सारे बेनिफिट्स भी इस पैकेट में लिखे हुए हैं। तो मैंने आपको दिखाया चार ऐसे हैं जो कि इसमें निकले हैं। पहला स्टेप जो है वो क्लिनजिंग मिल्क का है, तो आप इसमें देख लेंगे पहले पीछे लिखा हुआ है। तो आप पहले क्लिनजिंग मिल्क लेंगे, उसको पाउच और को फाड़ कर उसमें से थोड़ा सा क्लिनजिंग मिल्क लेके, मतलब आधा हाफ क्वांटिटी में आपके एक बंदे के लिए चाहिए होता है और एक बार के फेशियल के लिए। जो किट होती है ना, ये ढाई सौ रुपये की किट, इसमें आप दो बार फेशियल कर सकते हैं या फिर दो लोगों का फेशियल हो सकता है इसमें। तो आप देख सकते हैं कि ढाई सौ रुपये में दो लोगों का फेशियल हो सकता है और ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स के अंदर आपका पूरा फेशियल कंप्लीट हो जाता है इसमें। तो आप देख सकते हैं ना कि थर्टी मिनट्स में आप अगर अपने ऊपर थोड़ा सा काम करते हैं और अपना ये ढाई सौ रुपये खर्च करते हैं तो आप बहुत अच्छा फेशियल घर पर ही कर सकते हैं और बहुत ही आसान तरीके से कैसे हाथ चलाना है वो मैं आपको दिखाई रही हूँ। देखिए मैंने यहाँ पे क्लिनजिंग मिल्क यूज़ किया है और जब भी आप फेशियल करें तो अपनी नेक का नेक को बिल्कुल भी ना भूलें। नेक पर हर प्रोडक्ट को यूज़ करें और उससे मसाज भी करें, उससे क्लीन भी करें। तो मैं यहाँ पे क्लिनजिंग मिल्क यूज़ कर रही हूँ। मैं आपको बहुत ही स्पीड में ये वीडियो दिखा रही हूँ, इसीलिए मेरे हाथ आपको बहुत ज़्यादा तेज़ चलते हुए नज़र आ रहे होंगे, लेकिन मैं बहुत ही अच्छे से कर रही हूँ। आपको अपनी नेक पर, पूरे फेस पर, चिन पर, नोज़ पर, पूरे एरिया में आपको अच्छे से इसको मसाज करना है। जितना भी क्लिनजिंग मिल्क आपने लिया होगा ना, ये आपके पोर्स को ओपन कर देगा और ओपन करने के बाद जितनी भी डर्ट आपके पोर्स में होगी ना, वो सारी डर्ट इससे निकलेगी। तो आप इससे अच्छे से मसाज करें। और इसमें जैसे कि अगर मैं आपकी बात करूं कि यहाँ पे लिखा हुआ कि आपको कितनी देर करना है, तो आपको ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितनी देर कीजिए। मेरे ख्याल से आपको चार से पाँच मिनट क्लिनजिंग मिल्क का यूज़ करना चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं। मैंने उतनी ही देर किया और फिर उसके बाद मैंने अपना फेस को वॉश कर लिया। तो मैं आपको, और मैं यहाँ पर जो बातें कर रही हूँ ना, मैं यहाँ पे अपनी एक आंटी हैं आई हैं घर पे, उनसे बात कर रही हूँ, साथ के साथ फेशियल भी कर रही हूँ। तो मैंने अपना करवा चौथ का जो फेशियल है घर पर ही किया था, क्योंकि मेरे पास टाइम नहीं था पार्लर जाने के लिए, और पार्लर्स में इस टाइम इतनी ज़्यादा भीड़ है कि मैं आपको बता नहीं सकती हूँ। तो अभी देखिए मैंने अच्छे से इसको अपने चिक्स पे, चिन पर, माउथ एरिया पे, नोज़ पर, हर जगह अच्छे से मलूँगी, पूरी नेक पर अच्छे से इसको मलूँगी और आपको लगेगा थोड़ा ऑयली ऑयली फील होगा, क्योंकि ये ऑयल ऑयल सा जो फील होता है ना, ये हमारे स्किन में जितने भी डर्ट होगा सबको बाहर निकाल देगा। तो अच्छे से ये क्लीन किया। अब मैं जा रही हूँ अपना फेस वॉश करने।
तो आपको नॉर्मल नॉर्मल पानी से अपना फेस वॉश करना है। अभी आप जैसे आप पार्लर में हैं या फिर पार्लर में होते तो वो आपको वाइप करते हैं, लेकिन आप घर पर हैं नहाने से पहले अगर आप ये फेशियल कर रहे हैं तो आप इस तरीके से अपना फेस धो लीजिए अच्छे से और उसको डैब डैब करके इसी टॉवल से अच्छे से पोंछ लीजिए, देन आप सेकंड स्टेप फॉलो कीजिएगा। देखिए अभी आपके स्किन के सारे पोर्स ओपन हो गए हैं। अब हम यहाँ पे फॉलो करेंगे सेकंड स्टेप जिसमें है स्क्रब। तो इसमें हमें स्क्रब दिया हुआ है, इस पाउच को मैं फाड़ करके इसमें से थोड़ा सा स्क्रब निकालूंगी, मतलब हाफ जितना भी इस पाउच में दिया हुआ है ना आप उसमें से हाफ निकाल लीजिएगा, एक फेस के लिए इनफ होता है। और हाफ छोड़ दीजिएगा, आप अपने नेक्स्ट टाइम फेशियल कर सकते हैं, फिर किसी और का भी फेशियल आप यूज़ कर सकते हैं। तो जितना भी आपने स्क्रब लिया है ना, अप्लाई कीजिए अपने पूरे फेस पर, अपनी नेक पर, अपने नेक के बैक साइड पर आपको फिंगर से अप्लाई करना है। और जब स्क्रब आप करते हैं तो आपने देखा होगा कि बहुत हार्श होता है, मतलब इसमें दाने दाने आपको फील होते हैं, तो इसको कभी भी अपनी स्किन पर रगड़ना नहीं होता है, बहुत ही हल्के हल्के। मैं आपको हाथ मेरे तेज़ चलते हुए नजर आ रही है, लेकिन मैंने बहुत हल्के हल्के हाथों से किया है। अगर आप बहुत ज़्यादा सूखा सूखा इसको रगड़ देंगे ना तो आपके स्किन में रैशेज़ हो सकते हैं, आपकी स्किन रेड पड़ सकती है और जलन भी हो सकती है। तो मैं यहाँ पर इसको हल्का हल्का कर रही हूँ। और बीच बीच में आपको ड्राई ड्राई लगेगा तो आप थोड़ा थोड़ा पानी ले लीजिएगा। पानी से भी आप हल्का हल्का आप हाथ को गीला कीजिए, फिर आप इसको अप्लाई कीजिएगा। तो इससे क्या होता है, आपका हाथ ना बहुत स्मूथ चलेगा। तो आप गुलाबरी भी ले सकते हैं, गुलाब जल, या फिर आप पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिर्फ सिंपल पानी का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो गुलाब जल का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके दो चार ड्रॉप अपने हाथ पर लेकर फिर आप इसको अप्लाई कीजिएगा। और जितने भी आपके पोर्स खुले हैं ना उसको डीपली क्लीन करेगा आपका स्क्रब और प्लस आपकी स्किन को स्मूथ बनाएगा। तो स्क्रब तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप पूरा फेशियल भी नहीं करते हैं तो आपको महीने में दो बार स्क्रब तो कर ही लेना चाहिए। तो मैं आपको दिखा रही हूँ यहाँ पे जितना भी आपका माउथ, अपने लिप्स के आसपास का एरिया होता है, जितनी वो डार्कनेस होती है ना वो सब इससे रिमूव हो जाती है। और जो आपके नोज़ पर, चिन पर या फिर फॉरहेड पर ब्लैक हेड्स, वाइट हेड्स होते हैं वो भी इससे रिमूव हो जाते हैं। मैं बार बार अपना हाथ गीला कर रही हूँ ताकि मेरा हाथ एकदम स्मूथ चले, एकदम ही रफ या फिर रश सा फील ना हो। तो मैं इसको अच्छे से अपने पूरे फेस पर मसाज करूँगी। आप देख रहे हैं मैं अपने चिक्स पर, चिन पर और लिप्स के आसपास, नोज़ पर। नोज़ पर आपको अच्छे से करना है क्योंकि नोज़ पर हमारे black heads and white heads सबसे ज़्यादा होते हैं, तो वहाँ से रिमूव करने के लिए हमें नोज़ पर बहुत अच्छे से करना होता है। और मैं साथ के साथ अपनी गर्दन पर भी कर रही हूँ। और बहुत सारा पार्ट मैंने स्किप कर दिया क्योंकि मैंने पूरा थर्टी मिनट का अगर मैं आपको दिखाती अपना फेशियल तो वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाता, इसलिए थोड़ा सा कट करके और थोड़ा सा स्पीड में करके मैंने आपको ये दिखाया है। और लोटस के आप कोई भी facial kit लेंगे आपको लगभग 200 से 250 रुपये के के अंदर ही मिलते हैं वो सारे किट। और आप इसमें बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट किट्स आते हैं जो कि वाइटनिंग वाले होते हैं, गोल्ड फेशियल होता है, सिल्वर पर्ल वाला फेशियल होता है। तो आप कोई भी facial kit लेके इसी तरीके से यूज़ कर सकते हैं। किसी किसी में आपको एक दो स्टेप में भी एक्स्ट्रा मिल जाए, वो कम भी मिल सकते हैं। तो स्क्रब करने के बाद मैंने पूरे दस मिनट तक स्क्रब किया था अपनी नेक पर और फेस पर। उसके बाद मैंने इसको नॉर्मल पानी से अच्छे से इसको वॉश किया है। और फिर अपने जो टावल होती है ना, उससे आपको ऐसे थोड़ा सा रगड़ रगड़ के नहीं पोंछना है अपना फेस को, हल्का हल्का सा आपको पानी जो है वो सुखा लेना है। तो स्क्रब में बहुत दाने दाने होते हैं ना, तो आपको अच्छे से अपना फेस जो है क्लीन करना है और नेक पर भी। और जब भी आप फेशियल करें, घर पर कर रहे हैं, तो आप कोशिश कीजिए आप नहाने से पहले कीजिए, क्योंकि थोड़ा तो आप मैसी हो जाते हैं, गंदे हो ही जाते हैं। तो नहाने से पहले आप अगर फेशियल करेंगे तो उसके बाद आप नहा लेंगे तो आपके कपड़े वपड़े जो भी ख़राब होंगे तो आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। अब मैं यहाँ पे फॉलो करूँगी थर्ड स्टेप, जो कि है मसाज क्रीम, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है इस फेशियल के लिए। तो ये मसाज क्रीम होती है जो फेस पे जो ग्लो आता है ना, वो कम्प्लीटली इस यहीं से आता है मसाज से। तो जितना आप अच्छा मसाज अपने फेस पर जेंटली आप मसाज करेंगे सर्कुलर मोशन में और जितनी देर तक करेंगे उतना आपको अच्छा असर दिखाई देगा। अभी जैसे कि पार्लर्स में इतनी भीड़ चल रही है, तो अगर आप इन दिनों आप पार्लर जाएंगे तो कोई भी आपके फेस पे इतना टाइम देने वाला नहीं है, वो जल्दी जल्दी बस करके ख़त्म करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे जो मसाज की क्रीम यूज़ कर रही हूँ ना, अब जब आप मसाज क्रीम यूज़ करें तो आप इस बात का ध्यान रखें आपके हाथ ना थोड़ा टाइट रहना चाहिए। मतलब मसाज क्रीम करते वक्त आपको हाथ को हल्का नहीं रखना, एकदम टाइट टाइट प्रेशर दे के अपनों कर, आपको करना है। जितना प्रेशर देकर अगर आप मसाज करेंगे तो आपका जो ग्लो है फेस पे वो बहुत अच्छे से आएगा। और ये जो क्रीम है ना, ये थोड़ा थिक थी, तो इसको मैं मसाज कर रही हूँ तो मेरा हाथ ठीक से चल नहीं रहा था, तो मैंने यहाँ भी थोड़ा थोड़ा पानी का इस्तेमाल किया और इसको अच्छे से प्रेशर देते हुए मसाज किया। आपको दिखा रही थी कि कितना प्रेशर मैं दे रही हूँ, उसके बाद ये मसाज हो रही है। तो आपको सर्कुलर मोशन में आपको अच्छे से मसाज करना है और अपनी नेक पर भी मसाज कीजिएगा, क्योंकि आपने नेक पर भी क्लींजिंग मिल्क यूज़ किया है, स्क्रब यूज़ किया है, तो वहाँ पर भी आप मसाज करें। और हमेशा जब ध्यान रखें, जब आप मसाज करें तो अपने स्किन में अपवर्ड ऊपर की तरफ मसाज करें, नीचे की तरफ स्किन को ना खींचें। नीचे की तरफ खींचेंगे तो आपकी स्किन लटक जाएगी। आप देख सकते हैं मैंने इस तरीके से मुट्ठी बंद कर कर के मसाज किया है। इससे क्या होता है, जो आपकी फिंगर्स की जो हड्डियाँ होती हैं ना, वो आपके फेस पर जब चलती हैं इस तरीके से गोल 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 गोल, तो आपके जो फेस का मसल्स होती है ना, उसको बहुत रिलीफ मिलता है और प्लस इस क्रीम से बहुत अच्छी मसाज भी होती है। तो ये सारे स्टेप हैं जो कि हम फॉलो कर सकते हैं जब भी आप मसाज करें।
और किसी किसी को लगता है ज़्यादातर ऐसा होता है कि किसी किसी का माउथ एरिया, किसी का नोज़ एरिया, फिर फॉरहेड एरिया ज़्यादा ब्लैक होता है, तो आप उस उन एरिया का ज़्यादा ध्यान दें। जो भी आपको लगता है आपका एरिया ज़्यादा बर्न है या फिर ज़्यादा सन टैन है उसमें, या फिर किसी भी कारण से वो थोड़ा ज़्यादा डार्कनेस है वहाँ पर, तो आप उस एरिया को ज़्यादा अटेंशन दें, वहाँ पर ज़्यादा अच्छे से करें। तो मैं यहाँ पे मसाज करूँगी बार बार, बीच बीच में मैं पानी लेती रहूँगी और मसाज करती रहूँगी। और आप देख सकते हैं मैं ऊपर की तरफ कि ये जो क्रीम है ना यहाँ पे बहुत ज़्यादा थिक है, जितना आप इसको में पानी यूज़ करेंगे उतना ही ज़्यादा ये वाइट वाइट होती चली जा रही थी। लेकिन आपको इतनी देर मसाज करना है, अगर आप मसाज ट्वेंटी मिनट तक कर सकते हो तो कीजिएगा। मैंने यहाँ पे बारह से पंद्रह मिनट किया, वो भी इनफ है मेरे लिए, काफ़ी इनफ है। मतलब इतना आप टाइम देंगे तो बहुत अच्छे से होगी। और आप अच्छे से टाइट टाइट अपना हाथ चलाइएगा। तो आप देख सकते हैं कि मैं किस तरीके से कर रही हूँ, जिस ताकि आपको रिलैक्स भी फील हो और आपका काम भी बहुत अच्छे से हो जाए। आप देख सकते हैं मैं कितना प्रेशर दे रही हूँ, अपने हाथों से दबाव डाल रही हूँ अपने फेस पर और इसको अच्छे से मैंने मसाज किया है। लगभग बारह से तेरह मिनट तक मैंने मसाज किया है। और फिर इसके मसाज के बाद मैं यहाँ पे स्टेप जो फॉलो करूँगी, जो लास्ट स्टेप है वो है स्टेप फोर। तो उसको हम यहाँ पे फॉलो करेंगे। तो उसके लिए मुझे फेस फेस को धोना नहीं है, वॉश नहीं करना, आपको इसी के ऊपर ही अपना स्टेप फोर अप्लाई करना है। तो आप देख सकते हैं कि पूरी क्रीम जो है वो स्किन में ही चली गई है और एकदम आपको कोई भी वाइटनेस अभी यहाँ पर दिखाई नहीं देगी। और अभी इस टाइम आपको फेस थोड़ा सा ऑयली ऑयली लगेगा, मुझे भी लग रहा है, लेकिन अब मैं ये अप्लाई करूँगी। ये फेस ये फेस पैक है जो कि आप अप्लाई कर देंगे पूरे फेस पे। ये भी आपको हाफ क्वांटिटी में निकालना है और पतला पतला अपने पूरे फेस पर नेक पर लगा लीजिएगा और फिर इसको ड्राई कीजिएगा लगभग दस से बारह मिनट तक। Then आप उसको नॉर्मल पानी से वॉश कर लेंगे और फिर अपने फेस को अच्छे से टॉवल से सुखा लेंगे। सुखाने के बाद आप मॉइस्चराइज़र लगाएं अपने फेस पर। नहाने के बाद आपको कोई भी साबुन या फिर कोई भी फेस वॉश, कोई भी क्रीम आपको यूज़ नहीं करना है जिस दिन आपको फेशियल करना है। तो फेशियल के बाद आप सिर्फ और सिर्फ मॉइस्चराइज़र ही अप्लाई करें अपने फेस पर और कोई भी क्रीम ना लगाएं, कोई भी फाउंडेशन वगैरह यूज़ ना करें उस दिन। अगर आप इसका अच्छा इफेक्ट चाहते हैं अपनी फेस पर तो आप क्रीम अवॉइड कीजिएगा। तो मैं भी यहाँ पर देख रही हूँ कि कितनी देर तक इसमें बोला है कि मैं जो इसको ड्राई करना है, तो मैंने देख लिया, मैं इसको ड्राई करूँगी और फिर इसको वॉश करूँगी और फिर आपको दिखाऊँगी। तो देखिए 10 से 12 मिनट हो गए हैं, मैंने इसको अच्छे से वॉश ड्राई कर लिया। हल्का हल्का थिक हो गया है लेकिन बहुत ज़्यादा सूखा नहीं है, क्योंकि शायद इसका जो बेस है ना वो क्रीम बेस है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा ड्राई होगा भी नहीं। तो मैंने इसको वॉश किया है और अब आपको दिखा सकती हूँ कि मेरा फेस कितना क्लीन एंड क्लियर हो गया है और कितना सॉफ्ट एंड बाउंसिंग, ऐसा लग रहा है स्किन ना बहुत ऑक्सीजन जैसे इसको मिलाना हो और मिलने लगा हो। तो I hope आप सभी को मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक करना। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। Bye bye and take care.